नमस्कार दोस्तों संकर इस्टेडी पॉइंट यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज मैं आप सभी लोगों को पताने वाला हूं कि जो लेकपाल की परिच्छा है वह हमारा 19 जून को प्रस्तावित था बट अब यह 24 जुलाई 2022 को आयूजित किया जाए चलिए द दिनांग पड़ा है दिनांग एक चून 2022 उत्तर प्रदेश अधिनस सेवा चैन आयोग पिकब्भवन तितल गोमति नगर लखनो आवश्यक सूचना आयोग की आवश्यक सूचना संख्या साट बाई तीस खंड दिनांग 21 अप्रेल 2022 का संदर्व ग्रहान के ने समस्त अभ्य वर्जन वर्ष 2022 के कलेंडर में दिनांग 19 जून 2022 को किया जाना प्रस्तावित था किन्तु अपर हार कारणों के द्रिश्टिगत प्रस्नगत विक्यापन की लिखित परिच्छा 19 जून 2022 के अस्थान पर दिनांग 24 जुलाई 2022 को आयोज किया जाना प्रस्तावित है अर्था तब हमारा जो लेकपाल की मुख्य परिच्छा अब कब होगा तो वह अब हमारा 24 जूलाई को होगा चलिए एक और इसी में सूचना है देख लिजिए दूसरा है कि आयोग के विक्यापन संख्या समलिक्त्री में अपरवर्थ पूर्ती निरिच्छक मुख्य परिच्छा ज इनांग 17 जूलाई 2022 को आयोजित कियाना जाना प्रस्तावित है तो यह तो जो नो मातपूर्थ सूचना है थी हमारा जो अब लेकपाल की परिच्छा है वह 24 जूलाई 2022 को होगा और समलिक्त्रवर अपर वर्ग सायक मुख्य पूर्ती निरिच्छक मुख्य परिच्छा जो ह अब 29 जूना हो करके 17 जूलाई 2022 को आयोजित किया जाए गा तो यह थे आप सभी लोगों के लिए अतिम हत्पूर्थ सूचना चैनल पर अद नया तो चैनल को सस्क्राइब कर दीजिएगा सेयर कर दीजिएगा दोस्तों में जिससे यह जानकारी सभी लोगों के पास पहुं सके थैंक्स पार बाचिंग